इस क्लास में आपको Longitudes अर्थात देशांतर रेखाओं के बारे में बताने वाला हूँ। उनका फॉर्मेशन किस तरह से होता है, उनका यूज़ क्या होता है डेली लाइफ में, कितने टाइप्स के होते हैं वो, तथा वो हैं कितने। और एट द एंड हम देखेंगे इंडिया का जो मानक देशांतर अर्थात primemeridian है वो कितने डिग्री पे है और ये टाइम लाइन जो है किस तरह से वर्क करती है। तो आइए क्लास की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आपने इस इमेज को देखा होगा, देखा ही होगा, जाहिर सी बात है हम इसी के बारे में अध्ययन करने वाले हैं। तो बेसिकली क्या होता है ना कि Longitudes जो होते हैं वो हमें लाइंस के रूप में दिखाई देते हैं। ऐसे लाइन जो काल्पनिक रेखाएँ होती हैं, इमेजिनरी लाइंस आप इसे कह सकते हो, जो नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ आते रहती हैं सारी की सारी, ठीक इस तरह से। उसी के विपरीत जो है हमारा latitude, उसकी कहानी अलग है, वो ईस्ट से वेस्ट चलती है। latitude मैंने आपको पढ़ा दिया ऑलरेडी। तो अब बात करते हैं इसके फॉर्मेशन की। तो ये इमेज जो आप देख रहे हो ये बचपन से हमें किताबों में दिखाया गया है। हालांकि Longitude को समझने के लिए इस तरह से इसको देखना बिल्कुल नहीं चाहिए, आपको समझ में नहीं आएगा। इसे किस तरह से देखना चाहिए मैं बताता हूँ। ये देखो, यह है हमारा अर्थ। अगर हम नॉर्थ पोल या साउथ पोल की तरफ फोकस करेंगे, अर्थात ऊपर से देखेंगे या नीचे से देखेंगे, तो हमारा अर्थ कुछ इस तरह से दिखाई देगा। अभी हम नॉर्थ पोल पे हैं और नॉर्थ को हमने क्या माना है, सेंटर माना है। आप देख सकते हो कि कई सारी लाइन जो है यहाँ से क्या हो रही हैं, गुजर रही हैं, जो कि हमारा ईस्ट जो है हमारे राइट हैंड साइड में है और वेस्ट जो है हमारे लेफ्ट हैंड साइड में है। अब थोड़ा सा बोर्ड पे हम वापस आते हैं। तो जैसा कि आप ये देखो, मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया, यहाँ पे हमारा नॉर्थ है, एक सेंटर के रूप में मैंने उसे ले लिया था वहाँ पे, यहाँ पे ईस्ट है और यहाँ पे वेस्ट। तो आप एक सर्कल को यहाँ पे देख पा रहे हो अच्छी तरह से। तो आप सबको पता है कि सर्कल पे टोटल डिग्री जो होते हैं वो 360 डिग्री होते हैं, यह कोई नई बात नहीं है आपके लिए। 360 डिग्री है, 1 degree, 2 degree, 3 degree, 4 degree, 5 degree, इस तरह से हम 360 डिग्री बना सकते हैं। तो अगर मैं सेंटर से यहाँ तक एक रेडियस क्लिक करता हूँ या ड्रॉ करता हूँ आपको, तो यहाँ पे एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, इस तरह से टोटल कितनी लाइंस क्लिक की जा सकती हैं, 360 लाइंस बनाई जा सकती हैं। अर्थात जो हमारे लॉन्गिट्यूड हैं, यही तो है हमारे Longitude, एन से शुरू होके घूमते हुए एस तक जाते हैं, ठीक है, ये हमारे Longitude हो गए। दूसरी बात कि इनकी संख्या टोटल हमें अभी तुरंत पता चल गया कि 360 नंबर होते हैं इनके, ड्यू टू दिस। अब बड़ी ही इंटरेस्टिंग बात कि क्या एक डिग्री से दो डिग्री के बीच में एक डेढ़ डिग्री का Longitude क्लिक किया जा सकता है? बिल्कुल किया जा सकता है। 1.45 का किया जा सकता है, किया जा सकता है। 1.33 का बिल्कुल। इस तरह से किसी भी का किया जा सकता है। तो मैं कह सकता हूँ कि Longitude जो होते हैं वो इनफाइनाइट होते हैं, बिल्कुल होते हैं। ये लाइंस जो है ना, इमेजरी लाइंस, Longitude और latitude हमारा दोनों ही जो होते हैं वो इनफाइनाइट होते हैं। और अब सबसे पहले हमने तो इसे किसी ना किसी पॉइंट पे जीरो जरूर लिया होगा। तो मान लेता हूँ मैं कि ये जो हमारा पॉइंट है, ये वाला पॉइंट, ये जीरो डिग्री है, यहाँ पे 180 डिग्री होगा, और यहाँ से यहाँ तक फिर से जो है हमारा घूम के अगर आएंगे हम यहाँ पे तो ये 360 बन जाएगा। ओके, तो अब देखो ज़रा ध्यान से, अगर मैं बोलूँ कि ये जो लाइन है, ये लाइन, ये तो बीचों बीच आ रही है हमारी, तो अगर मैं इसे कुछ थ्री में दिखाऊं तो वो कुछ इस तरह से दिखेगा आपको, जो कि लंदन के ग्रीनविच से होते हुए गुजरता है और इसे बोलते हैं primemeridian. ठीक है, primemeridian इसलिए बोलते हैं ना क्योंकि सबसे बीच वाली लाइन है, है ना, मेरिडियन मतलब बीच में हो गया, और अर्थ को दो भागों में बांट रही है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे। होप यहाँ तक आपको क्लियर होगा। आगे बढ़ते हुए हम देखते हैं, इसको देखो अब ध्यान से कि अगर हम इस साइड में बढ़ रहे हैं, इस साइड में, तो ये ई लिख रहा है, ई अर्थात ईस्ट, और इस साइड में जा रहे हैं तो ये जो है डब्ल्यू लिख रहा है, डब्ल्यू अर्थात वेस्ट। तो इस साइड जब बढ़ेंगे जीरो से तो ये प्लस में बढ़ेगा, plus one, plus two, plus three. इधर जब बढ़ोगे तो ये जो है माइनस में बढ़ेगा, माइनस वन, माइनस टू और माइनस थ्री जैसा, उधर की ओर चलते जाएगा। ठीक है, ये ईस्ट में जा रहा है, ये वेस्ट में जा रहा है। इसको हम अक्सर प्लस और माइनस ना लिख के वन ई लिखते हैं, टू ई लिखते हैं, थ्री ई लिखते हैं, और इसी तरह से हम वन एटी ई तक लिख देते हैं। और इसे जो है हम माइनस ना लिख के वन डब्ल्यू लिखते हैं, टू डब्ल्यू लिखते हैं, थ्री डब्ल्यू, इसी तरह से हम वन एटी तक जाते हैं। क्या यहाँ तक मैं आपको अपनी बात समझा पाया? मुझे पूरी उम्मीद है कि मैंने आपको अपनी बात समझा दी। तो जैसा कि हम देख सकते हैं कि ये जो डिग्री है ना, इसमें ई और डब्ल्यू लिखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर नहीं लिखोगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी, ईस्ट और वेस्ट में कंफ्यूज हो जाओगे। फिलहाल यहाँ तक की बात तो आपको क्लियर है कि टोटल जो है इतनी लाइन्स है और किस तरह से वो फंक्शन कर रही है, ईस्ट वेस्ट क्या है। अभी जो हम पॉइंट रखने वाले हैं कि इसका यूज क्या है, इस देशांतर रेखा का या लॉन्जिट्यूड का यूज क्या है, इस पर हम थोड़ा सा चर्चा करते हैं। तो इसके दो यूज हैं, सबसे पहले किसी भी प्लेस को फाइंड करने में और दूसरा टाइमलाइन के बारे में अध्ययन करने में, टाइमलाइन के बारे में समझने में। तो दोनों ही पॉइंट क्लियर करते हैं जल्दी से। देशांतर रेखाएँ किस तरह से काम करते हैं ये समझाने के लिए मैं यहाँ पे मैप ड्रॉ किया है। ये मैप ही है, इसको बॉक्स समझने की गलती मत करना। ध्यान से देखो, मान लेता हूँ कि ये मैप है, हमारे पास तीन बिंदु हैं, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है, और काफ़ी सारे बिंदु आप देख सकते हो यहाँ पे, इस तरह से, इस तरह से ढेर सारे बिंदु हमारे पास हैं। ठीक है, मान लेते हैं कि बिंदु जो है ये किसी प्लेस को डिनोट कर रहे हैं। मैंने बोला कि जल्दी से उस बिंदु पे जाइए, क्योंकि ये एक मैप है, जल्दी से उस जगह पे जाइए या उस बिंदु पे जाइए जो कि एक पे स्थित है, वहाँ से मुझे मेरे दोस्त के लिए दवाइयाँ लानी है। तो आप एक पे दो बिंदु देख सकते हो यहाँ पे। ठीक है, अब क्योंकि ये लाइन जो है ईस्ट से वेस्ट जा रही है, यहाँ पे ईस्ट वेस्ट लिखना मैं भूल गया, नॉर्थ एंड साउथ। मैं बोला कि जल्दी से एक नंबर बिंदु पे चले जाओ जहाँ से मुझे मेरे दोस्त की दवाइयाँ लानी है। तो आप यहाँ जाओगे यहाँ जाओगे, कन्फ्यूजन में रहोगे। उसी तरह से मैंने बोला कि जल्दी से राशन का सामान ले आओ जो कि चार नंबर बिंदु पे स्थित है। तो यहाँ पे भी आप कंफ्यूज हो जाओगे कि इस बिंदु पे जाना है या फिर इस बिंदु पे जाना है। अब हम इसमें जल्दी से लॉन्गिट्यूड अर्थात देशांतर रेखाएँ ऐड करके देखते हैं, काम कितना आसान हो जाएगा। देशांतर रेखाओं के ऐड करने के बाद हम देख सकते हैं कि काम कितना आसान होता है। देखो, अब मैं बोलता हूँ आपको कि जल्दी से एफ वन पे चले जाओ या फिर वन एफ पे चले जाओ, तो आप फट से वन देखोगे, यहाँ ऊपर देखोगे, इस लोकेशन पे चले जाओगे, कोई डाउट नहीं होगा, है ना। उसी तरह आप नीचे में बोलूँगा कि चार बी पे चले जाओ, फोर बी पे चले जाओ, तो फोर बी अब फोर भी तो एग्जैक्ट नहीं है, लेकिन उसके पास तो चले जाओगे तो आइडिया हो जाएगा। अगर मैं सिर्फ बोलता फोर पे जाओ तो आप यहाँ पे चले जाते हैं या फिर यहाँ पे जाते, फिफ्टी फिफ्टी चांसेस थे, लेकिन अब तो चांसेस आपने किल कर दिए सारे के सारे। तो एक्यूरेट लोकेशन मिलता है हमें किसी भी चीज़ का लॉन्गिट्यूड से, एंड उसके लिए लैटिट्यूड भी चाहिए। अगर मैं इसमें से लैटिट्यूड माइनस कर देता हूँ ना तो फिर से कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाएंगे। तो दोनों का ही यूज किया जाता है पृथ्वी पे किसी भी जगह को डिनोट करने के लिए। अब समझते हैं कि टाइम को किस तरह से मेजर किया जाता है। तो दोस्तों जैसा कि इस इमेज से स्पष्ट है कि इस साइड ईस्ट उस साइड वेस्ट है और टोटल हमारे पास 360 लाइन्स हैं। तो क्या मैं कह सकता हूँ कि 24 घंटे में 24 आवर्स में हमारी जो पृथ्वी है वो 360 लाइन्स को एक चक्कर कटवा देती है पूरा का पूरा। ठीक है, 360 लाइन्स अर्थात 360 डिग्रीज को जो है ना वो क्या करती है, पूरा का पूरा ही एक चक्कर कटवा देती है, यानी कि 24 घंटा में इतना। तो एक डिग्री लाइन की वैल्यू निकालने की क्या करना पड़ेगा, इसमें डिवाइड करना पड़ेगा। तो इसको मिनट में कन्वर्ट कर दो, 24 को मिनट कन्वर्ट करने की क्या करोगे, 60 से गुना करोगे। ठीक है, 60 मिनट्स, इसको इसमें से डिवाइड, 6 आया, 4 आया, 4 मिनट। अर्थात मैं कह सकता हूँ कि एक डिग्री की वैल्यू जो है हमारी 4 मिनट है। यानी कि अगर आप एक डिग्री से 2 डिग्री पे जाओगे तो आपको टाइम का डिफरेंस जो है, ये डिस्टेंस वो समझ रहे हो ना, दूरी वाला नहीं है, ये टाइम का डिफरेंस आ रहा है आपका। एक डिग्री से 2 डिग्री में ट्रैवल करोगे आप प्लेन से या किसी भी चीज़ से, तो आपको 4 मिनट का डिफरेंस जो है मिलेगा। अब ये छोटी सी चीज़ जो है कितना ज़्यादा इंपैक्ट करती है हमारी लाइफ को, ज़रा ध्यान से देखो। ये हमारा इंडिया है और इंडिया के जो बीचों बीच लाइन गुजरती है ये है साढ़े बेरासी डिग्री देशांतर पे, जो कि मिर्ज़ापुर से होते हुए गुजरती है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के लिए। तो ध्यान दो, साढ़े बेरासी डिग्री ईस्ट में है ना, साढ़े बेरासी डिग्री ईस्ट में है, वेस्ट में तो है नहीं। तो एक डिग्री की वैल्यू जब मुझे पता है कि 4 मिनट होती है, तो हमारा इंडिया जो है, आपको ये पता होना चाहिए कि ईस्ट जो है वो प्लस में जा रहा है। तो साढ़े बेरासी में जल्दी से गुना कर दो किससे, 4 से, साढ़े बेरासी गुना चार, यानी कि हमारा इंडिया जो है वो ग्रीनविच से, लंदन के ग्रीनविच से इतना मिनट आगे है, 330 मिनट आगे है। अगर आप इसे घंटे में कन्वर्ट करोगे तो 7 से डिवाइड कर दो, कट जाएगा। ठीक है, ये जो है इससे कट जाएगा और ये जब इसे काटोगे तो 5.5 आवर आएगा। और आप गूगल पे जाके देख सकते हो कि हमारा जो मानक समय है ना वो 5.5 आवर प्लस में चलता है लंदन से। और ठीक उसी तरह जब आप मेरिडियन से, प्राइम मेरिडियन से वेस्ट साइड में जाओगे ना तो क्या होगा, समय माइनस में चलता जाएगा। ठीक है, इतना तक आप क्लियर हो। तो यहाँ तक हमने क्या क्या सीखा कि एक डिग्री की वैल्यू होती है वो 4 मिनट होती है। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए, किसी भी जगह की वैल्यू आप निकाल सकते हो अलग अलग जगहों का। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि latitudes और Longitudes का काफ़ी ज़्यादा यूज है लाइफ में हमारी, और उसे हम क्वाड्रेंट्स की तरह इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट जो हमारा वीडियो आएगा वो आएगा हीट जोन्स के ऊपर, अर्थात हिंदी में कहूँ तो कटिबंधों के बारे में आएगा, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बने रहे हमारे साथ।